नमस्कार, मैं हूँ doctor Arun Kumar Shahriya, associate professor geography, doctor Bhimrao Ambedkar government PG college Shri Ganganagar. दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो एक ऐसा टॉपिक है, कई बार हम देखते हैं कि मानचित्रों पर कुछ रेखाएँ खींची होती हैं और प्रत्येक रेखा का अर्थ अलग-अलग होता है। हम समझ नहीं पाते कि ये रेखाएँ किस काम आ रही हैं और क्या शो कर रही हैं। तो आज की वीडियो में हम यही कन्फ्यूजन दूर करने जा रहे हैं कि मौसम मानचित्र जो होते हैं उन पर रेखाओं के क्या-क्या मतलब होते हैं। टॉपिक थोड़ा लंबा है इसलिए हम इसे दो या तीन पार्ट्स में करेंगे। आज हम शुरू करते हैं इसका पहला पार्ट, जलवायु मानचित्र संबंधित रेखाएँ, lines related with climate maps part one. सबसे पहले हम देखते हैं आइसोनिफ रेखाएँ होती हैं। मानचित्र पर ये रेखाएँ खींची होती हैं और आइसोनिफ वो रेखाएँ हैं जो किसी भी क्षेत्र में समान हिमपात वाले स्थानों को दिखाती हैं। यानी एक मानचित्र पर कौन-कौन से स्थान पर एक जैसी बर्फ पड़ी है, उन स्थानों को जब हम एक काल्पनिक रेखा से मिलाते हैं तो वो आइसोनिफ कहलाती है। तो हम उसे आइसोनिफ के नाम से जानते हैं, उसे आइसोनिफ कहते हैं, यानी समान हिमपात रेखा। दूसरी है आइसोनिफ। आइसोनेफ क्या होता है? आइसोनिफ और आइसोनेफ में फर्क है। आइसोनिफ जहाँ समान हिमपात वाली रेखा थी, आइसोनेफ समान मेघाच्छादन रेखा है, यानी उस क्षेत्र में किन किन स्थानों पर समान रूप से बादल छाए हुए हैं या एक जैसे बादल जिन जिन स्थानों पर छाए होते हैं उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम आइसोनेफ के नाम से जानते हैं। सममेघ रेखा भी इसे कहा जाता है। तो आइसोनिफ और आइसोनेफ में अंतर है। आइसोनिफ सम हिमपात रेखा है और आइसोनेफ सममेघ रेखा है। नेक्स्ट है आइसोप्लेथ। आइसोप्लेथ अगर हम देखें ब्रॉड शब्दों में तो आइसोप्लेथ कई बार कंपटीशन में पूछी जा चुकी है। ये कंपटीशन में कई बार इसका जिक्र हो चुका है और ये कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि आइसोप्लेथ क्या चीज़ है। आइसोप्लेथ क्या चीज़ है? जितनी भी रेखाएं हम पढ़ रहे हैं, आइसोनेफ हो, आइसोबार हो, आइसोथर्म्स हो, ये सब रेखाएं आइसोप्लेथ में आती हैं। आइसोप्लेथ का मतलब क्या है? सममूल्य रेखा, सममूल्य रेखा, सममान रेखा भी कहते हैं इसे। इसमें समदाब रेखाएं, समलवण रेखाएं, इत्यादि शामिल की जाती हैं। तो मूल्यों के आधार पर खींची गई रेखाओं को सममूल्य बोलते हैं। वो मूल्य कोई भी हो सकता है, वो दाब हो सकता है, वो ताप हो सकता है, वो लवणता हो सकती है, वो कुछ और हो सकता है, लेकिन सममूल्य, सममान को आधार मानकर खींची गई रेखा को आइसोप्लेथ कहते हैं। कई बार क्वेश्चन आता है कोरोप्लेथ और आइसोप्लेथ में क्या फ़र्क है। कोरोप्लेथ जो है वो प्रशासनिक इकाइयों को ध्यान में रख करके शेडिंग की जाती है, जबकि आइसोप्लेथ में प्रशासनिक इकाइयों का ध्यान नहीं रखा जाता, मूल्य आधारित रेखाएँ खींची जाती हैं। प्रशासनिक इकाइयों का मतलब जिला, राज्य, देश या कोई भी प्रशासनिक इकाई हो, उस पर हम शेडिंग करके उसको शो करते हैं, उसे हम कोरोप्लेथ के नाम से जानते हैं। आइसोप्लेथ अलग है, वो सम्मान रेखा है। आइसोटेक, आइसोटेक क्या होता है? मौसम मानचित्र पर पवन की समान गति वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को आइसोटेक कहा जाता है। यानी मानचित्र में जिन जिन स्थानों पर समान रूप से हवाओं, हवाएँ चल रही हैं, हवाओं की गति समान है, उन स्थानों को मिलाने वाली रेखाओं को हम आइसोटेक के नाम से जानते हैं। आइसोटेक। नेक्स्ट है आइसोथर्म्स। आइसोथर्म रेखाएँ समताप रेखाएँ होती हैं। समताप रेखाएँ आइसोथर्म्स, अर्थात के मानचित्र पर जिन जिन स्थानों में समान तापमान होता है उन क्षेत्रों को दर्शाने वाली रेखा को आइसोथर्म्स कहा जाता है। समताप रेखाएँ जो कि एक जैसे तापमान को दर्शाती हैं, यानी कि अगर कहीं 30 सेंटीग्रेड तापमान है, दूसरे क्षेत्र में भी 30 है, तीसरे क्षेत्र में भी 30 है, चौथे में भी 30 है, तो उन स्थानों को मिला देंगे तो ये रेखा कहलाएगी आइसोथर्म, समताप रेखा। आइसोथेर, आइसोथेर भी तापमान को ही दर्शाने वाली रेखा है, पर फर्क इसमें यह है कि ये ग्रीष्म काल में अत्यधिक ताप वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा होती है। आइसोथर्म पूरे वर्ष में कभी भी दिखा सकते हैं आप। आइसोथेर जो है वो ग्रीष्म काल में समान तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को कहा जाता है आइसोथेर। आइसोबार, आइसोबार के बारे में जानते हैं आप, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चंस आ चुके हैं इसके, कई कंपटीशन में क्वेश्चन आ चुके हैं। समदाब रेखाएँ आप जानते हैं कहीं निम्न वायु दाब होता है, कहीं उच्च वायु दाब होता है, लेकिन उस उच्च और निम्न वायु दाब को जो रेखाएँ दर्शाती हैं, जो एमबी में दर्शाती हैं, मिलीबार में दर्शाती हैं, जैसे कहीं पर 1010 मिलीबार होगा, कहीं पर 800 मिलीबार होगा, दूसरे स्थान पर भी 800 मिलीबार हो सकता है, तीसरे स्थान में भी 800 मिलीबार हो सकता है। तो जहां 800 मिलीबार वाले स्थानों को मिलाने वाली जो एक रेखा होगी वो हम आइसोबार के रूप में उसको जानते हैं। समदाब रेखाएं यानी मानचित्र पर समान दाब वाले क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखाओं को आइसोबार या समदाब रेखाएं कहा जाता है।
लास्ट है आइसोब्रांट्स। आइसोब्रांट्स क्या होते हैं? ये सम झंझावत रेखाएं होती हैं। झंझावत का मतलब तूफान, कड़क, बिजली, बारिश, तेज़ हवा के साथ जब गरज, गरज के साथ बारिश होती है उसे झंझावत कहा जाता है। तो मानचित्र पर या किसी क्षेत्र में जिन जिन स्थानों पर समान रूप से तूफान आए हुए हैं, झंझावत आए हुए हैं, उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम आइसोब्रांट्स के रूप में जानते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। लेकिन यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और यदि कोई सुझाव हो तो कमेंट करें। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।